राय बरेली के बच्रावा के दयानन्द पीजी कॉलेज के छात्र छात्राओं द्वारा नमामी गंगे के अफसर पर रैली निकाली गई जिसका उद्देश आम जन्मानस में मा गंगा के महत्व को समझना है वही रैली के अगवाई कर रहे प्राचार डॉक्टर सुभाष चंदर शिवास्तव ने कहा कि भारत देश संस्कृती और सभिताओं का देश है साल 2014 में भाचपा सरकार बनने के बाद प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने गंगा सफाई एवं सुन्दरी करण के लिए नमामी गंगे अभियान चलाया वही नमामी गंगे रैली में NCC कैड़ेट कोर के एन ओ विश्णू चंदर शिवास्तव ने बताया कि देश के यश्षवी प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने नमामी गंगे के लिए 2037 करोड की धनराशी सुनश्चित की है और इसकी अबधी 18 वर्ष है महीं डॉक्टर शालिनी श्वास्तव रोवर रेंजर्स प्रभारी ने कहा कि मां गंगा जल ही नहीं एक आस्था का केंद्र भी है और हम सब की जीवन दाइनी है और हम सभी लोग गंगा की निर्मलता के लिए निरंतर प्रयास करते रहें मैं इस रैली के माध्यम से लोगों गंगर ये जागरुकता फैलाना चाहे रहा हूँ कि जनरें मुदी हमारे प्रदेश के पढ़ान मंती में एक आवाहन चला है कि गंगा सुक्षोप उसके लिए सभी लोग गंगा माता का नाम और पवित्र ताती और उनलेजर्स मैं इस रैली के माध्यम से लोगों में जागरुकता पैदा करना चाहेती हूँ कि गंगा महिया में जो कुड़ा कच्रा करके उनकों दूसित कर रहे हैं उसको सचता के और लेज़ा है आज हम लोगों ने नमावी गंगे की रैली के माध्यम से लोगों में जारुखता का फंदेज दिया है लाइफ 24 मैं खड़ा हूँ जंपर रैवली के बच्रावा के धैरम पीजी कॉलिल में जहां पर नमावी गंगे के लिए एक बच्चो द्वारा रैली निकाली गई है जब मैं बच्चों से बात करता हूँ क्या कहना इनका क्या नाम है बखाता है यह आपकी जो नहीं है कहां के कहां तक देए अर्म मैं यहांते दैनला सकती तोन्हें पढ़ती हूं यह रही तक गई थी और फिर से लिड़की तक से